मॉर्निंग Polytechnic Family, मैं विश्वजीत आप सबों को एक न्यू वीडियो में स्वागत करता हूँ। आज हम लोग सीखेंगे कि Breadboard क्या है, इसका क्या यूज है और इसका हम कैसे उपयोग करते हैं। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग सीखते हैं कि Breadboard का प्रयोग होता कहाँ पे है। जैसा कि हम लोग अपने सर्किट, इलेक्ट्रिकल सर्किट सब्जेक्ट में बहुत सारे सर्किट को देखते हैं, बहुत डिफिकल्ट डिफ़िकल्ट सर्किट देखते हैं या अपने घर में बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट देखते हैं। उसमें हम देखते हैं कि बहुत सारे छोटे-छोटे इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट, जैसे कि आपका ये देखिए रेसिस्टर हो गया, यहाँ पे ये कैपेसिटर हो गया, ये एलईडी हो गया आपका, ये देखिए ये बीजेटी, बीजेटी ट्रांजिस्टर, देखिए ट्रांजिस्टर आप। इसके बाद ये देखिए ये हमारे पास आईसी है, ये हमारे पास क्या है, ट्रिपल फाइव आईसी रखा हुआ है, ठीक है। इस सभी कंपोनेंट एक दूसरे के साथ सोल्डिंग के थ्रू जुड़े रहते हैं। लेकिन हमारा जो Breadboard है, ये, ये हमारा Breadboard है, इसमें क्या होता है कि हम कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन करते हैं बिना, यानी बिना सोल्डिंग किए हुए, हमें इसमें सोल्डिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, बल्कि हम कोई भी कनेक्शन बहुत ही, मान लीजिए दो रेजिस्टर या कैपेसिटर को ऐड करना रहे या कोई भी सर्किट हमें बनाना हो, वह बहुत ही आसानी से इसमें बन जाता है और यह रीयूजेबल है, यानी इसका हम फिर से यूज कर सकते हैं और हमारा कंपोनेंट पर भी कोई प्रभाव इससे नहीं पड़ता है। हम कैसा भी सर्किट बनाएं इसको फिर से यूज कर सकते हैं और फिर से प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि इसका कनेक्शन, इसमें कौन-कौन से पॉइंट शॉर्टेड होते हैं, ये पॉइंट के बीच का डिफरेंस कितना होता है। और एक चीज़ हम Breadboard के आने से पहले आप लोग को सिखाते हैं, ये देखिए Breadboard के टाइप का भी ये, ये है। देखिए ये जो हमारा है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है, इसको हम पीसीबी बोर्ड भी कहते हैं। पीसीबी बोर्ड का क्या काम है, देखिए यहाँ पे जितना आपको गोल्डन लाइंस नज़र आ रहा है, यह एक तरह से कनेक्टेड है एक दूसरे से, जैसे वायर होता है उसी ढंग से ये भी एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होता है। आपका कोई भी सर्किट रहे, अगर आपको उसका पीसीबी बनाना हो तो आपको सबसे पहले उसका डिज़ाइन भेजना होता है, और जब आप डिज़ाइन भेजिएगा तब वह जाके ये आपको प्रिंटेड सर्किट बोर्ड प्रिंट करके देगा। उसके बाद ही आप इसमें कोई भी कनेक्शन, यानी जो भी वायर आपको जहाँ लगाना हो लगा के उसको सोल्डिंग करके आप अपना परफॉर्मेंस आउटपुट निकाल सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस हो जाता है। और वहीं देखिए इसके कंपैरिजन में हमारा जो ये Breadboard है, इसमें कहीं भी सर्किट डिजाइन करने की आवश्यकता हमें नहीं पड़ती है। हम कोई भी सर्किट, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड सर्किट हो, इस पे हम बना सकते हैं और फिर से हम अपना कंपोनेंट का यूज भी कर सकते हैं बिना काटे छांटे या सोल्डिंग किए हुए। तो आइए हम जानते हैं कि ये काम कैसे करता है। जैसा कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे देखिए ग्रुप बना हुआ है, एक group, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. देखिए हॉरिजॉन्टल वे में हमारा क्या बना हुआ है, एक ग्रुप बना हुआ, कितना है, टेन है। तो हम इसको फाइव फाइव के बीच में डिवाइड कर लेंगे, जैसे one two three four five. देखिए ये फाइव यहाँ से लेके यहाँ तक सेपरेट अलग हो गया और ये five, one two three four five, और ये फाइव मेरा अलग से सेपरेट हो गया। अब देखिए मेरे कहने का मतलब क्या है, ये सेपरेट हो गया। तो आइए हम आपको बताते हैं। हाँ देखिए जैसा कि मैंने देखिए हमारे पास ये नाइन वोल्ट का सेल लगा हुआ है, इसका देखिए हम पॉजिटिव वायर यहाँ लगाए हैं और नेगेटिव वायर यहाँ लगाए हुए हैं। अब देखिए आपको समझ में आएगा कि हम फाइव क्या बोले थे, one two three four five. देखिए ये फाइव जो पॉइंट है इसका नीचे वाला पॉइंट देखिए हमारा ये नेगेटिव वायर हो जाएगा ब्लैक वाला और ये पॉजिटिव। तो नेगेटिव का देखिए ये फाइव जो हम ग्रुप बोले हैं that means कितना होल, वन टू थ्री फोर, यानी एक ग्रुप में पाँच होल, तो यानी टोटल का ट्वेंटी फाइव वोल्ट तक हमारा ये नेगेटिव का यहाँ से यहाँ तक ही क्या हो गया, शॉर्टेड हो गया। और ऊपर में देखिए हमारा ये क्या है, पॉजिटिव, पॉजिटिव वायर है, तो पॉजिटिव का देखिए वन टू थ्री फोर, ये यहाँ से लेके यहाँ तक क्या हो गया, शॉर्टेड हो गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट। अब देखिए जैसे कि हमारे पास ये छोटा सा एलईडी है, तो देखिए ये वर्क कैसे करता है। हम देखिए अपना यहाँ पे कनेक्शन कर रहे हैं, जैसा कि हम मैंने बताया यहाँ देखिए पॉजिटिव पॉइंट है वन टू थ्री, तो ये पॉजिटिव पॉइंट ये ट्वेंटी फाइव आप जो काउंट करेंगे जैसे one two three four five ये यहाँ तक ट्वेंटी फाइव यानी पाँच ग्रुप तक, यानी हमारा जो पॉइंट शॉर्ट हुआ होगा यहाँ से लेके यहाँ तक। देखिए ये बल्ब यहाँ तक जलेगा ट्वेंटी फाइव तक, और उसके जस्ट पॉइंट हम यहाँ आएंगे तो यह बल्ब देखिए ग्लो नहीं करेगा। ओके, ये ट्वेंटी फाइव में से आप यहाँ भी पॉइंट ले सकते हैं, यहाँ भी ले सकते हैं। देखिए मेरा बल्ब जल रहा है, यहाँ भी देखिए हमारा बल्ब जल रहा है, देख सकते हैं आप बल्ब मेरा जल रहा है, यहाँ पर भी, यहाँ हम कहीं से भी इसका आउटपुट ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन यही हम ट्वेंटी फाइव पॉइंट यानी पाँच group one two three four five, five के आगे वाले ग्रुप में लगाएंगे तो ये वर्क करना बंद कर देगा। ओके, एक तरह से सोचिए तो ये यहाँ से लेके यहाँ अगर हम कोई पॉइंट दिए तो ये मात्र, मात्र ट्वेंटी फाइव होल तक ही सपोर्ट करेगा। शॉर्टेड है ऊपर वाला लाइन। इस ये जो हॉरिजॉन्टल पिन है इसको हम सोर्स पॉइंट भी कहते हैं।
ओके, मैंने इसका नाम रखा है सोर्स पॉइंट। लेकिन अब देखिए, अगर मान लीजिए हमें ये पॉइंट यहाँ पे, अगर हमें ज़रूरत पड़ गई ये बल्ब को यहाँ जलाने की, तो देखिए इसके लिए हमारे पास बहुत, तो देखिए हमारे पास ये है जम्फर वायर, इसको क्या बोलेंगे, J U M P H E R, jumper wire. तो देखिए जम्फर वायर का क्या काम है, हम इससे अपना सोर्स को ट्रांसफ़र करेंगे। हम जानते हैं कि ये बल्ब कैसे जलता, फाइव, फाइव पॉइंट तक, वन टू थ्री फोर फाइव, लेकिन यहाँ हमें जलाना है। मान लीजिए हमारा सर्किट का कनेक्शन यहाँ आ गया, तो इसको देखिए जंप किस प्रकार हम करेंगे। यहाँ पे पॉजिटिव का वायर जैसे यहाँ लिए और यहाँ पे एक दे दिए हम, और मान लीजिए ये हमारा नेगेटिव का पॉइंट कहीं से भी हम ले लें क्योंकि मेरा हर एक जगह है, और यहाँ पे हम दिए, देखिए हमारा बल्ब ग्लो करने लगा। आप ये कहीं पे भी लगा सकते हैं, यहाँ लगाइए, यहाँ लगाइए, यहाँ लगाइए, यहाँ देखिए जंप करेगा। या एलईडी का पोजीशन आप यहाँ भी आप कर देंगे तो ये बल्ब जलने लगेगा। अब देखिए ये तो मेरी बात हो गई हॉरिजॉन्टल पिन की, जितने मेरे हॉरिजॉन्टल पिन थे उसकी बातें हम कह दिए। अब देखिए जैसा कि आप लोग यहाँ काउंट किए थे one two three four five, same to same यहाँ है वन टू थ्री फोर फाइव। जैसा कि ये आपका काम किया ओनली ट्वेंटी फाइव वोल्ट तक, सेम टू सेम ये ट्वेंटी फाइव वोल्ट तक शॉर्टेड है अंदर, अंदर से। ओके, और देखिए सेम टू सेम आपका नीचे में भी ये पॉइंट आपको नज़र आ रहा होगा, इस, इसको, इसको भी हम सेम ग्रुप बना लेंगे, one two three four five. Okay, ये फाइव अलग ग्रुप हो गया, फिर यहाँ से one two three four five ये अलग ग्रुप हो गया। अगर मान लीजिए अब हमें यहाँ कोई बल्ब जलाना है, यहाँ हमें अपना कोई बल्ब जलाना है, पहले इसका पॉजिटिव और नेगेटिव हम चेक कर लेते हैं, इसका पॉजिटिव कौन है नेगेटिव कौन, हाँ जैसा कि हमें पॉजिटिव नेगेटिव समझ में आ गया। यहाँ पे कोई बल्ब हमें जलाना है तो हम इसको यहाँ से क्या कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। यहाँ से अपना पॉइंट लिए हम और इसको हम यहाँ से जंप कर दिए, कहाँ तक, ट्वेंटी फाइव पॉइंट में कहीं भी हम लगाएंगे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पॉइंट, और ये हमारा ट्वेंटी फाइव पॉइंट, देखिए हमारा ग्लो बल्ब ग्लो करने लगा। ओके, अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, आगे हम बढ़ते हैं, किसकी बात करते हैं अब हम, अब हम बात करते हैं ये पिन की। ये, ये पिन क्यों है सर, ये देखिए ये पिन देखिए ये आपको ये पिन नज़र आ रहा होगा, और सेम टू सेम इसका वर्टिकल में देखिए one two three four and five, ये पाँच पॉइंट है, यहाँ पर पाँच पॉइंट है ना। तो ये कोई भी कनेक्शन हम करेंगे तो मात्र ये पाँच पॉइंट तक ही सीमित रहेगा और कहीं नहीं जाएगा। सेम टू सेम ये पाँच पॉइंट वर्टिकल में हम हमेशा वर्टिकल में देखेंगे, इसमें, इसमें हमें हॉरिजॉन्टल जाने की ज़रूरत नहीं है, जब भी देखेंगे हम वर्टिकल में देखेंगे। अब जैसा कि आप देखिए इसका हमारा क्या है, पॉजिटिव कौन सा है जी, पॉजिटिव ये हमारा ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। तो देखिए हम पॉजिटिव पिन को यहाँ अगर दे दिए और नेगेटिव को यहाँ दिए, देखिए नेगेटिव हम कहाँ लगा रहे हैं, दो पॉइंट ले रहे हैं, एक ये पॉजिटिव के लिए और एक नेगेटिव के लिए। तो इसमें वर्टिकल, वर्टिकल के तौर पे इसमें शॉर्टेड पॉइंट रहता है। तो जैसे देखिए हमें ये बल्ब जलाना होगा तो यहाँ से हम यहाँ कनेक्ट किए और यहाँ से हम इसका नेगेटिव दिए। तो नेगेटिव देखिए ये हम अपना फोर पॉइंट को ही हम दे सकते हैं। जैसा हमारा यहाँ पर फोर पॉइंट था, वन टू थ्री फोर, ये फोर पॉइंट से ही हम इसको अब इनपुट दे सकते हैं। और इसका नेगेटिव टर्मिनल को one two three four five, ये मतलब तीन पॉइंट तक ही दे सकते हैं। अब कोई भी वर्टिकल आप जैसे यहाँ पे, आप यहाँ पे कनेक्शन लगाएं, यहाँ पे कनेक्शन लगाएं। अब देखिए इस बल्ब का बल्ब कैसे जलेगा, ये इसका पॉजिटिव है और इसका नेगेटिव, तो बस वन टू थ्री फोर यही फोर पॉइंट में हम लगाएंगे पॉजिटिव। पॉजिटिव मेरा कौन है, लाल वाला है पॉजिटिव, तो यहाँ हम पॉजिटिव दे देंगे इसके सेम टू सेम, और इसका नेगेटिव यहाँ देंगे, तब मेरा ये बल्ब जलेगा। देखिए जल चुका है, ठीक है। ये इसी प्रकार वर्क करता है। हम अपना कोई भी सर्किट बनाएं उसमें कैसे भी हमें कनेक्शन करना हो हम कर सकते हैं। और एक पॉइंट हम आपको बता देते हैं कि ये देखिए हमारे पास क्या है, आईसी है। आईसी है तो आईसी में देखिए आपको यहाँ होल नज़र आ रहा होगा, होल है ना नज़र। तो इसको देखिए हम काउंट कैसे करते हैं, इस होल के डायरेक्ट हम यहाँ पे आएंगे, ये क्या होगा, point one two three four five six seven eight, okay. अब देखिए ये तो हमारा ये होल का काम हो गया। ये जो होल दोनों लिम्ब आपको नज़र आ रहा है, इसके बीच की जो दूरी होती है zero point one inch, okay. और ये जो आपके बीच का डिस्टेंस देख रहे हैं, ये दो पॉइंट के बीच में हमारा Breadboard में भी पॉइंट का डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट वन इंच होता है। आशा करता हूँ कि मैं आप लोगों को Breadboard के बारे में अच्छे से जानकारी दे पाया। यदि आप लोगों को कहीं भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you polytechnic family. आपका मैं विश्वजीत।